हे दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Infinix Zero 5G 2023 Turbo edition और आज की शुरू में चेक करेंगे इस फ़ोन में OTG का सपोर्ट है कि नहीं और OTG के ज़रिए क्या ये हार्ड ड्राइव को कीबोर्ड, माउस, Pendrive और OTG हब को जो है सपोर्ट कर पाता है या फिर नहीं कर पाता है। तो यहाँ पर जो है फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नहीं चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक दिया। साथ साथ वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So friends, सबसे पहले जो है Pendrive को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं Pendrive सपोर्ट करता है कि नहीं। मेरे पास दो Pendrive है, एक जो है सिक्सटीन जी बी वाला Pendrive है जहाँ पर मैंने OTG को कनेक्ट करके रखा है, और एक मेरे पास जो है ये सैंडिस्क का जो है Pendrive है जहाँ पर जो है डायरेक्ट सी टाइप पोर्ट आता है और ये सिक्सटी फोर जी बी वाला है। तो दोनों कनेक्ट कनेक्ट करके देखेंगे जो है दोनों कनेक्ट होता है कि नहीं। सबसे पहले यहाँ पर सिक्सटीन जी बी से ट्राई करते हैं। यहाँ पर जो है सिंपली मैंने कर दिया है कनेक्ट और देखिए OTG का जो है सिंबल आ गया। आप यहाँ से डायरेक्टली OTG को एनेबल कर सकते हैं या फिर आप जा सकते हैं इसके सेटिंग्स ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करके मोर कनेक्शन के ऑप्शन में आएगा और यहाँ पर आपको जो है OTG का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से डायरेक्टली एनेबल कर दीजिए। एनेबल होते ही ये जो है ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको जाना पड़ेगा आपके फाइल मैनेजर में। तो यहाँ पर जो है फाइल मैनेजर पे चलिएगा। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद यहाँ पर जो है आपको अलाउ करने को बोलेगा। देखिए यहाँ पर जो है एक्सेस हुआ है तो अलाउ वगैरह कर दीजिएगा। देन आप यहाँ पर जो है बैक हो जाइएगा, फिर से जाइएगा यहाँ पर ब्राउज पे जाइएगा। ब्राउज पे जाने के बाद अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको जो है शो कर देता है आपका जो है डेटा वगैरह, यूजेस वगैरह, बट आपको यहाँ पर जो है माई फ़ोन में जाना पड़ेगा। माई फ़ोन में जाते ही यहाँ पर आपको जो है OTG का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो है OTG का ऑप्शन में आते हैं तो डेफिनेटली इसने जो है सिक्सटीन जी बी को कनेक्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर जो है सिक्सटीन जी बी को फटाफट से निकाल देता हूँ और अब यहाँ पर जो है sixty four G B pen drive try करते हैं और ये कनेक्ट कर पाता है कि नहीं देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है सिक्सटी फोर जी बी को भी कनेक्ट कर लिया है और इसने जो है इसको भी कनेक्ट कर लिया है। अगर मैं यहाँ पर जो है फाइल मैनेजर पे जाऊँ और अलाउ दे देता हूँ, यहाँ पर जो है ब्राउज में जाता हूँ, माई फ़ोन में जाते हैं और यहाँ पर OTG connect करते हैं तो देखिए यहाँ पर सिक्सटी फोर जी बी जो है इसने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर सारे फाइल्स सिक्सटी फोर जी बी के जो है एक्सेस हो पाता है। और अगर मैं प्ले करता हूँ तो यहाँ पर ये जो है बड़े आराम से जो है प्ले हो रहा है, देख पा रहे हैं, कोई इशू नहीं हो रहा है, कहीं पर भी कट करने में भी कोई इशू नहीं हो रहा है। तो डेफिनेटली ये जो है Pendrive को सपोर्ट करता है। अब चलिए यहाँ पर जो है फटाफट से हम लोग हार्ड ड्राइव को कनेक्ट करके देखते हैं, हार्ड ड्राइव को ये कनेक्ट कर पाते हैं कि नहीं। मेरे पास Lenovo का वन टी बी वाला हार्ड ड्राइव है और यहाँ पर मैं जो है OTG को कनेक्ट कर देता हूँ फटाफट से और यहाँ पर मैंने कर दिया है कनेक्ट। अब सिंपली जो है इससे आपके सामने ही मैं जो है फ़ोन के साथ कनेक्ट करूँगा और यहाँ पर जो है लाइट ब्लिंक हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर फटाफट से जो है चल जाते हैं फाइल पे और यहाँ पर फिर से जो है आ जाते हैं। तो अभी तक जो है यहाँ पर OTG का ऑप्शन नहीं आया। अगर मैं आपको दिखाऊं माई फ़ोन में। तो देखिए अभी तक OTG का ऑप्शन नहीं आया है, तो थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं यहाँ पर आता है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है काफ़ी देर मैंने जो है वेट किया और इस तरीके का नोटिफिकेशन आ रहा है। देखिए issue with Lenovo USB drive tap to fix. तो यहाँ पर जो है ये वन टी बी के हार्ड ड्राइव को सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। अगर मैं टैप करता हूँ तो फॉर्मेट करने को बोलेगा, जो कि मैं नहीं चाहता क्योंकि इसमें काफ़ी सारा डेटा है। तो हार्ड ड्राइव जो है इसने सपोर्ट नहीं किया।
नहीं किया।
और चलिए आप फटाफट से यहाँ पर जो है माउस कीबोर्ड को कनेक्ट करके देखते हैं ये माउस कीबोर्ड को सपोर्ट करता है कि नहीं।
हार्ड ड्राइव में तो
मैंने wireless keyboard माउस जो है लिया है, आप भी जो है wireless keyboard माउस बाय कर सकते हैं। ये जो है मुझे काफ़ी सस्ते डील में मिल गया था ये wireless keyboard माउस, जिसका अनबॉक्सिंग मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, नहीं देखना है तो आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, आप जो है देख सकते हैं। तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर जो है दिखा दिया सक्सेसफुली कनेक्ट। तो चलिए एक बार जो है देखते हैं यहाँ पर कनेक्ट हुआ कि नहीं। सबसे पहले यूट्यूब पे आते हैं और यहाँ पर जो है सर्च पे मैं कोई सर्च करता हूँ मैनुअल, तो एम लिखता हूँ तो देखिए यहाँ पर एम हो रहा है, ये देखिए। तो डेफिनेटली इसने कीबोर्ड को तो सपोर्ट कर लिया है, इसका मतलब इसने जो है माउस को भी सपोर्ट कर लिया है। मैं यहाँ पर माउस को ऑन कर लेता हूँ फटाफट से, और मैंने ऑन कर लिया और ये देखिए यहाँ पर जो है इसने माउस को भी सपोर्ट कर लिया। ये देखिए स्क्रॉल हो रहा है बड़े आराम से, होम हो रहा है, यहाँ पर रिसेंट टैप करते ही यहाँ पर जो है बैक भी हो जा रहा है। तो इसने जो है माउस को सपोर्ट कर लिया है। डेफिनेटली ये कीबोर्ड माउस को सपोर्ट करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पर जो है फटाफट से USB Hub को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है एक साथ इन सबको सपोर्ट करते कि नहीं, कि दो Pendrive और कीबोर्ड माउस को सपोर्ट कर पाता है कि नहीं। तो ये रहा USB Hub और मैंने जो है USB Hub कैसे बाय किया है, कहाँ से बाय किया है, सारा लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप USB Hub भी वहीं लिंक से बाय कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा ये USB Hub है, मैं करीब जो है दो साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ और अभी तक ये ख़राब नहीं हुआ है। तो अब मैं जो है इसको कनेक्ट कर देता हूँ OTG से, और देन मैं यहाँ पर फ़ोन में कनेक्ट करने से पहले इस पर जो है सारे प्रोडक्ट लगा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर जो है मैं कीबोर्ड माउस, देन यहाँ पर जो है एक सिक्सटीन जी बी का Pendrive, और मैं यहाँ पर जो है सिक्सटी फोर जी बी वाला भी Pendrive यहाँ पर जो है लगाने वाला हूँ। और मैंने यहाँ पर तीनों लगा दिया। हार्ड ड्राइव तो सपोर्ट नहीं कर रहा है, इस वजह से मैंने हार्ड ड्राइव नहीं लगाया। मैंने लगा दिया है, कनेक्शन का ऑप्शन आ गया है। चलिए सबसे पहले कीबोर्ड माउस को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर जो है अगर कीबोर्ड सपोर्ट करता है तो माउस डेफिनेटली सपोर्ट करेगा। तो कीबोर्ड सपोर्ट किया है इसने। माउस की बात करें तो जी हाँ, माउस भी इसने सपोर्ट कर लिया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पर जो है फाइल मैनेजर पे जाते हैं और यहाँ पर जो है ब्राउज़, ब्राउज़ के बाद माई फ़ोन, और यहाँ देखिए दो OTG है।
एक हमारा जो है सिक्सटीन जी बी फाइल वाला है, ये सिक्सटी फोर जी बी वाला है। देखिए यहाँ पर सारे फाइल्स, और ये दूसरा जो है सिक्सटीन जी बी। तो USB Hub के ज़रिए आप जो है दो जो है एट ए टाइम कनेक्शन ले सकते हैं। चलिए अब एक बार जो है ट्रांसफ़र स्पीड भी देख लेते हैं। यहाँ पर जो है मैं इस वीडियो को ट्रांसफ़र करूँगा जो कि one point eleven G B का है। तो यहाँ पर मैं इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद ओ टी जी टू में आते हैं और यहाँ पर जो है डायरेक्टली मैं पिक्चर में जाकर पेस्ट कर देता हूँ। तो चेक करते हैं यहाँ पर जो कितनी देर में होता है। सो, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ट्रांसफ़र हो गया है। लगभग लगभग पाँच मिनट के आसपास समय लग गया 1.11 जीबी ट्रांसफ़र करने में एक Pendrive से दूसरे Pendrive में, जो कि थोड़ा समय ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर जो है दो अलग-अलग स्टोरेज वाले Pendrive है। यहाँ पर जो है ये सेकेंड जेन है और ये थर्ड जेन है, तो इस वजह से थोड़ा टाइम लग गया। USB 3.0 वाला है और USB 2.0 वाला Pendrive है। मैंने 3 पॉइंट से जो है 2.0 में ट्रांसफ़र किया था। अब इसको जो है फटाफट से हम जो है एक बार ट्रांसफ़र कर लेते हैं अपने फ़ोन में। यहाँ पर मैं जो है USB 3.0 से जो है ट्रांसफ़र करूँगा अपने फ़ोन में, क्योंकि थ्री टू पॉइंट ज़ीरो से अगर मैं ट्रांसफ़र करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी समय लग जाएगा। तो अब इंटरनल स्टोरेज में एक बार ट्रांसफ़र करके देखते हैं कितना समय लगता है। तो आप देख पाएंगे इंटरनल स्टोरेज में ये काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है। ये देखिए यहाँ पर pen drive to pen drive यहाँ पर जो है वेरी करता है। और ये देखिए अभी जो है लगभग पाँच छः सेकेंड हुआ है और ये देखिए 50 के आसपास ये पहुँच गया है। मे बी 10 सेकेंड के अंदर ये जो है कंप्लीट कर देगा। तो ये देख पा रहे होंगे कितना फास्ट यहाँ पर है। तो ये ख़त्म। तो 10 से 12 सेकेंड का समय लगा यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र होने में, जब मैंने यहाँ पर जो है सिक्सटी फोर जी बी से डायरेक्ट फ़ोन में ट्रांसफ़र किया। अब यहाँ पर जो है एक बार फ़ोन से डायरेक्ट जो है ट्रांसफ़र करके देखते हैं सिक्सटी फोर जी बी वाले ओ टी जी में। सो यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया है और ये देखिए यहाँ पर जो है Pendrive में ट्रांसफ़र जो है 2.0 के मुकाबले थोड़ा सा स्पीड ज़्यादा है और मे बी ये जो है आराम से एक मिनट में तो ट्रांसफ़र कर ही देगा, क्योंकि यहाँ पर देख पाएंगे 12% ऑलरेडी जो है ये ट्रांसफ़र हो चुका है और ये 15-16, तो ये जो है फास्ट ट्रांसफ़र हो रहा है फ़ोन से। और डायरेक्ट अगर मैं USB Hub के ज़रिए ना कनेक्ट करके डायरेक्ट अगर कनेक्ट करता हूँ तो ये और भी फास्ट तरीके से जो है ट्रांसफ़र करेगा, क्योंकि ये जो सिक्सटी फोर जी वाला मेरा Pendrive है ये USB 3.0 सपोर्ट करता है, जबकि ये जो है USB 2.0 का है सिक्सटीन जी बी वाला, ये पुराना Pendrive है। बट यहाँ पर जो है रीड राइट स्पीड ठीक ठाक आपको मिल जा रहा है। अगर आप Pendrive से डायरेक्टली फ़ोन में कॉपी करते हैं USB Hub के ज़रिए तो वो ईजीली हो जाता है। इवन यहाँ पर जो है अगर आप फ़ोन से जो है कॉपी करते हैं किसी Pendrive में फाइल्स वगैरह, तो डायरेक्ट मैं बोलूँगा कनेक्ट करके जो है आप कीजिए, जिससे जो है थोड़ा फास्ट स्पीड मिलेगा। चलिए यहाँ पर जो है ये स्पीड अप्रॉक्स जो है एक मिनट से जो है लगता है एक मिनट दस सेकंड के आसपास में भी, हाँ यहाँ पर जो है अब कंप्लीट हो गया, तो एक मिनट दस सेकंड के आसपास लगा। अब चलिए यहाँ पर जो USB Hub तो ये सपोर्ट करता है बड़े आराम से, हम लोग जान चुके हैं। अब यहाँ पर जो है क्या करते हैं ना, फटाफट से इस वाले Pendrive को डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं अपने फ़ोन के साथ। और अब डायरेक्ट कनेक्ट करके यहाँ पर जो है एक बार स्पीड को देखते हैं कि कितना स्पीड लगता है। तो यहाँ पर मैंने डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया, OTG में जाते हैं और यहाँ पर जो है सेम वीडियो ले लेते हैं, 1.1 जी बी कॉपी करते हैं, इंटरनल स्टोरेज में आते हैं और यहाँ पर जो है पेस्ट कर देते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर जो है डायरेक्ट में कितना फास्ट होता है। तो ये आप देख पा रहे हैं कि डायरेक्ट में जो है फास्ट वर्क कर रहा है, मतलब यहाँ पर USB Hub से भी ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है डायरेक्ट ट्रांसफ़र में। तो ऑब्वियसली आप जो डायरेक्ट अगर Pendrive से कॉपी पेस्ट करते हैं ना तो काफ़ी जो है अच्छे तरीके से यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो जाता है। अब यहाँ पर जो है मैं डायरेक्टली यहाँ से कॉपी करके अब मैं Pendrive में कॉपी करने की कोशिश करूँगा, जबकि Pendrive में जो है डेढ़ मिनट का ये समय लगा था। अब यहाँ पर जो Pendrive में पेस्ट करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर जो है Pendrive में पेस्ट हो रहा है। और अगर देखिएगा तो समय लगभग लगभग आपको जो है थोड़ा सा जो है स्पीड मिलेगा डायरेक्ट कनेक्ट करने पे। ये देखिए डायरेक्ट कनेक्ट किए हैं तो थोड़ा सा स्पीड मिलेगा आपको, एक मिनट के आसपास ये जो है बड़े आराम से जो है ट्रांसफ़र कर देगा। सो एक मिनट से यहाँ पर जो है कम समय लगा, करीब जो है फोर्टी सेकेंड का समय लगा यहाँ पर, फोर्टी टू फिफ्टी सेकेंड। तो यहाँ पर जो है ये इसने ट्रांसफ़र कर दिया। तो डायरेक्ट कनेक्ट करने पर थोड़ा सा समय बचता है, USB Hub के जरिए अगर कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। सो, ये था Infinix Zero 5G 2023 Turbo Edition का OTG test video. Hopefully आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा। बाकी इन सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डायरेक्टली आप बाय कर सकते हैं। और इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर इस OTG test से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली हेल्प करने की कोशिश करूंगा। बाकी चैनल पर नए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया अपलोड का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूँ। बाकी मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कॉन्टेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और यूँ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए RJ Technicals के साथ।